हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? प्रीवियस वीडियो में हमने B.C.E.C. के अंतर्गत आने वाले डिफरेंट कोर्स में कैरियर अपॉर्चुनिटीज पर डिस्कस किया था। उसके बाद हमने बताया था कि कैसे COUNSELLING में कोर्स का सिलेक्शन किया जाए। इस वीडियो में हम लोग College के सिलेक्शन पर चर्चा करेंगे, साथ ही एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर College की कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश करूंगा। मुझे विश्वास है कि पूरा वीडियो देखने के बाद आपको College के सिलेक्शन में आसानी होगी और एग्रीकल्चर कॉलेजेज के बारे में आपकी जानकारी में वृद्धि होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। किसी भी College का सिलेक्शन यह देखकर करना चाहिए कि वह ऑथोराइज्ड ऑर्गेनाइजेशन से एफिलिएटेड या अप्रूव्ड है या नहीं है, या वहां पढ़ाए जा रहे कोर्स जिसमें आपको Admission लेना है वह मान्य संस्था से रिकॉग्नाइज्ड है या नहीं। आइए आपके B.C.E.C. के प्रोस्पेक्टस को देखते हैं और सभी कोर्स और उससे जुड़े कॉलेजेज के Affiliation को समझने की कोशिश करते हैं। आप B.C.E.C. के प्रोस्पेक्टस के पेज नंबर 18 पर देखेंगे, ये देखें पेज नंबर 18, तो यहाँ पर डिफरेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेज का जिक्र किया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं ये 38 इंजीनियरिंग कॉलेजेज हैं जहाँ पर आप Admission ले सकते हैं B.C.E.C. के द्वारा। लेकिन शर्त यही है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि चूंकि ये 38 कॉलेजेज जो इंजीनियरिंग के हैं उसमें जी मेन के आधार पर Admission होता है, तो मॉपअप COUNSELLING के बाद जो सीट बच जाएगा उसमें B.C.E.C. के द्वारा Admission लिया जा सकता है। AICTE के द्वारा इंजीनियरिंग कॉलेजेज की Affiliation का जांच किया जाता है। जो इंजीनियरिंग कॉलेजेज होते हैं उनका Affiliation जो आपको कर, देखना पड़ेगा वो जनरली होता है AICTE से। AICTE आपका संस्थान है जिसके द्वारा ये Affiliation लिया जाता है इंजीनियरिंग के लिए। अगर कोई इंजीनियरिंग College इससे एफिलिएटेड नहीं है तो आपको आगे चल करके कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ये जो आप B.Pharma का कोर्स देख रहे हैं जो एमआईटी मुजफ्फरपुर में और जीपीआई गुलजारबाग पटना में होता है, ये B.Pharma के लिए भी AICTE का अप्रूवल जरूरी होता है। और कई बार इसके अलावे जो इसका खुद का Pharmacy Council of India है, तो Pharmacy Council of India का Affiliation जरूरी होता है। अगर आप लोग इसको चेक करना चाहें तो हम लोग AICTE के साइट पर विजिट कर सकते हैं और इसके बाद फार्मेसी काउंसिल इंडिया पर जाकर के हम लोग देख सकते हैं कि ये Pharmacy Council of India से जो दोनों College दिया हुआ है एफिलिएटेड है या नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग AICTE के साइट पर चलते हैं। तो हम लोग AICTE के साइट को खोल लेते हैं। जब AICTE के साइट को आप खोलेंगे तो आप यहाँ नया पेज खुलेगा All India Council for Technical Education का साइट आप देख रहे हैं। यहाँ पर आपको साइट में कर्सर को नीचे लेकर के जाना है और सबसे कॉर्नर पर आप जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे वेरीफाई इंस्टीट्यूट अप्रूवल, आप इसको क्लिक करें और जब आप इसको क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। आप यहाँ पर देखें ईयर 2021-22 के लिए हम सर्च कर सकते हैं, 20-21 के लिए, 19-20 के लिए, जिस ईयर के लिए आपको Affiliation किसी इंस्टीट्यूट का सर्च करना हो AICTE के द्वारा तो आप उस पर क्लिक कर दें। हम 2021-22 के लिए करंट ईयर के लिए हम देखना चाहते हैं। अगर मान लीजिए हमारा चूंकि बिहार स्टेट के लिए B.C.E.C.E. बिहार के लिए कंडक्ट होता है तो हम बिहार क्लिक करते हैं। सिलेक्ट प्रोग्राम पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी है, फार्मेसी है। अगर मान लीजिए हम फार्मेसी की बात करते हैं तो हम यहाँ फार्मेसी पर क्लिक कर देते हैं। आप चाहे तो इंजीनियरिंग का भी इस तरीका से देख सकते हैं कि अगर आप इंजीनियरिंग पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो इंजीनियरिंग से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन आ जाएंगे। हम फार्मेसी की बात करते हैं, चूंकि इंजीनियरिंग तो मेनली जी के द्वारा Admission हो जाता है और जो मॉपअप राउंड के बाद कुछ सीट बचे होते हैं उसमें ही Admission होता है, तो हम उस इंजीनियरिंग पर ज़्यादा चर्चा नहीं करते हैं। अगर आप लोगों को ज़्यादा जानकारी चाहिए होगी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं या हमसे पूछ सकते हैं। हम फार्मेसी को लेकर के चलते हैं और अगर हम लेवल देखें, हमको यूजी पीजी डिप्लोमा आप किसी को भी देख सकते हैं। हमको यूजी को देखना है चूंकि इसके फार्मेसी के लिए यूजी का कोर्स वहां पर अवेलेबल है और इसको सबमिट कर दीजिए। ये पेज नया खुलता है। अब जो ये पेज नया खुला, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बिहार स्टेट में जितने भी फार्मेसी के कॉलेजेस जो AICTE से अप्रूव्ड है उसके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। अगर आप देखेंगे एमआईटी मुजफ्फरपुर, तो यहाँ पर देखिए Muzaffarpur institute of technology Muzaffarpur, ये आपका यहाँ पर है, ये दिया हुआ है, यानी कि ये एफिलिएटेड है। दूसरा College अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो क्या है, जीपीआई गुलजारबाग पटना 7 और जीपीआई गुलजारबाग पटना 7 यहाँ पर आप देखें government pharmacy institute Agam Kuan Patna 7, Gulzarbagh Patna 7, ये भी आप देख रहे हैं, यानी कि जो दोनों इंस्टीट्यूट आपके प्रोस्पेक्टस में है, B.C.E.C.E. के प्रोस्पेक्टस में, वो AICTE से अप्रूव्ड है इसका फार्मेसी। और अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं कि इस College में कोर्स का क्या डिटेल है, तो यहाँ पर सामने इस आप देखेंगे दो ऑप्शन दिया हुआ है क्लिक here का, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो कोर्स का डिटेल आपके सामने आ जाएगा। जो आप यहाँ पर देख रहे हैं फार्मेसी के लिए State Board of Technical Education Patna जो डिप्लोमा कोर्स है और इसमें 60 सीट है। इसी तरीका से आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी पटना जो है उसके द्वारा अंडर ग्रेजुएट का प्रोग्राम है जिसमें कि 100 सीट है। तो इस तरीका से आप College के बारे में डिटेल में इसमें देख सकते हैं। और अगर मान लीजिए फैकल्टी के बारे में देखना होगा तो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। और यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ का जो इंस्टीट्यूट का जो फैकल्टी है, यानी list of faculty of government pharmacy institute Agamkuan, कौन कौन सा फैकल्टीज हैं, उनका आ, क्या डिजाइनेशन है, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है और एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन क्या है और इनका जो है कॉन्ट्रैक्ट पर है या रेगुलर अपॉइंटमेंट है, ये सारे इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। इसी तरीका से आप एमआईटी मुजफ्फरपुर के लिए भी यहाँ पर क्लिक करके फैकल्टी का पूरा देख सकते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं Pharmacy Council of India से अप्रूवल है या नहीं है। गूगल में आप Pharmacy Council of India को टाइप करेंगे और Pharmacy Council of India के साइट को इस तरीका से ओपन करेंगे। आप देखेंगे आप Pharmacy Council of India के यहाँ पर जब ऊपर में देखेंगे अप्रूव्ड कॉलेजेज में, तो यहाँ पर कई एंट्रीज आपको दिखाई देगा। आपको simply approved degree institutions under section 12 पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा। अब इस पेज में थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि नेट का कई बार स्लो होने के कारण ये ओपन नहीं होता है। अभी जस्ट ओपन होगा और देखिए ये बहुत सारा इन जो इंस्टीट्यूट्स है जो फार्मेसी के अंतर्गत वो अलग अलग राज्य में जो इंस्टीट्यूट है उसके बारे में दिया हुआ है। आप यहाँ देख रहे हैं आंध्र प्रदेश के बारे में शुरुआत हुआ है, चूंकि ये से स्टार्ट हुआ है। और यहाँ आप देख रहे हैं कि एक से बीस आपको दिखाई दे रहा है, एक हज़ार एक सौ छियालीस एंट्री जिसमें है। अब हमको अगर के अपने बिहार के बारे में पता करना है कि बिहार में कौन कौन सा फार्मेसी कॉलेज जो है एफिलिएटेड है, तो आप यहाँ पर सिंपली सर्च में बिहार को टाइप करें। जब आप बिहार को टाइप करेंगे तो देखें यहाँ पर अब बिहार स्टेट में जो कॉलेजेज हैं फार्मेसी के जो अप्रूव्ड है Pharmacy Council of India से, वो आपको यहाँ पर शो हो रहा है। आप देखें बिहार में एक दो तीन चार ये चार कॉलेजेज हैं जो एफिलिएटेड है। तो आप यहाँ पर government pharmacy institute Agamkuan PO Gulzarbagh Patna, ये आप देख रहे हैं, ये आपके प्रोस्पेक्टस में दिया हुआ है और ये एफिलिएटेड है Pharmacy Council of India से। The registrar Aryabhatta knowledge university Chanakya national law university campus near bus stand Mithapur Patna Bihar, ये एग्जामिनिंग अथॉरिटी है। तो ये इस तरीका से आप देख करके पता कर सकते हैं कि कौन कौन सा Pharmacy Council of India के अंतर्गत इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड है या नहीं है। कि जो इंस्टीट्यूट में हमको Admission लेना है वो जो B.Pharma या कोई भी कोर्स हमको करना है, सारे कोर्स के लिए जो मैं आगे बताने वाला हूं, आप इन बातों को ध्यान रखेंगे कि जो भी कोर्स मैं करने जा रहा हूं, जो Admission लेने जा रहा हूं, वो जो गवर्निंग बॉडी है, जो मान्य संस्था है, उससे एफिलिएटेड है या नहीं है। अगर B.Pharma की बात किया जाए तो B.Pharma AICTE और Pharmacy Council of India से एफिलिएटेड होना चाहिए, और अगर एफिलिएटेड नहीं है तो आपको इस पर विचार करना चाहिए निश्चित रूप से Admission लेने के पहले। उसके अलावे आप इन साइट्स को विजिट करके ये देख सकते हैं कि वहाँ का फैकल्टी क्या है, यानी कि फैकल्टी का भी स्ट्रेंथ क्या है, फैकल्टी का कितना एजुकेशन लेवल है, ये सब आप वहाँ पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। उसके अलावे जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, खास करके जो इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत मायने रखता है कई मामलों में, खास करके उन सब्जेक्ट में जिसमें कि प्रैक्टिकल की आवश्यकता होती है, तो वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ज़रूरी हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर लैब वगैरह का व्यवस्था होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इन सारी बातों को अगर आप ध्यान रखते हैं और जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं तब जाकर के आप Admission लें तो बेटर होता है। वैसे आपको ईयर बर्बाद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कोई अच्छा कोर्स मिल रहा हो तो समय बहुत ज़्यादा मूल्यवान होता है, और College चाहे कितना भी अच्छा हो, आप अ, अगर वहाँ पर जा कर के पढ़ाई नहीं करेंगे, आप बहुत ज़्यादा समय व्यतीत करने के बाद Admission लेंगे तो उसका उतना बेनिफिट नहीं होता है। तो आप लोग समय का ध्यान रखें और जितनी जल्दी आपको अच्छे से अच्छे College में Admission हो जाए इस बात का ध्यान रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि आगे जो Bihar College of Physiotherapy and Occupational therapy जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर दो कोर्स है, bachelor of physiotherapy and bachelor of occupational therapy. तो इसमें जो Admission लेना हो और इसमें जो College है, एक College है Bihar college of physiotherapy and occupational therapy जो कि पटना में है, और ये किससे मान्यता प्राप्त होना चाहिए और कहाँ से इसका मान्यता होने के कारण हम इसमें Admission ले तो बेहतर होगा। तो चलिए हम देखते हैं, सीधे इसके साइट पर विजिट करते हैं। ये Bihar college of physiotherapy and occupational therapy का साइट्स है और जब आप इसको विजिट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके होम पेज पर ही अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है Bihar college of physiotherapy and occupational therapy is situated in Patna in Bihar state of India, established in 1998. It is accredited from Indian Association of Physiotherapist and it is affiliated to Patna University. तो ये काफ़ी है जो आप देख रहे हैं। वास्तव में जो इंडियन एसोसिएशन यहाँ पर आप देख रहे हैं, इंडियन एसोसिएशन ऑफ फिजियोथेरेपिस्ट का साइट भी हम खोल लिए हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ये लिस्ट है रिकॉग्नाइज्ड और अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट का, जो कि इंडियन एसोसिएशन ऑफ फिजियोथेरेपिस्ट, यानी कि अगर आप फिजियोथेरेपिस्ट एंड Occupational थेरेपिस्ट में Admission ले रहे हैं तो वो institute Indian association of physiotherapist से अप्रूव्ड होना चाहिए। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Bihar college of physiotherapy and occupational therapy ये किस किस से एफिलिएटेड है। और इसके अलावे हमको जो ध्यान देना चाहिए वो यहाँ के फैकल्टी को, अगर उसके साइट को आप डिटेल में भ्रमण करेंगे, देखेंगे तो आपको पता चलेगा वहाँ के फैकल्टी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पता चलना चाहिए और इसके बारे में भी आप पता कर सकते हैं, इसके बाद Admission ले सकते हैं। वैसे ये बिहार सरकार के अंतर्गत ये कॉलेजेज है तो काफ़ी अच्छा College है और बहुत पुराना कॉलेजेज है, तो यहाँ पर आप Physiotherapy एंड Occupational therapy के लिए Admission ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इस College में नहीं है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दूसरे कोर्स। अब आप यहाँ पर आप देख रहे हैं जो bachelor of medical laboratory technology है, bachelor of operation theatre technology है, इसके बाद bachelor of radio imaging technology, bachelor of ophthalmic technology है और इन सब की पढ़ाई पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशन पटना के अंतर्गत होता है। ये हेल्थ डिपार्टमेंट जो हमारे बिहार सरकार का है उसके अंतर्गत पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशन है पटना में, उसके अंतर्गत ये कोर्स लाया गया है और ये पीएमसीएच से एफिलिएटेड है। आप टाइम्स ऑफ इंडिया का न्यूज देख सकते हैं, जो कि आप डेट देख ले 26 जुलाई 2012 को पब्लिश हुआ था और इसमें बताया गया था कि जो पटना मेडिकल College हॉस्पिटल है उसके अंतर्गत ये आ, ये जो पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशन खुला है, पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशन आप देख रहे हैं, run by the department of the department of health and located on the premises of Patna medical college hospital, यानी कि पीएमसीएच के ही अंतर्गत ये पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूट है। और इसका जो Affiliation है यहाँ पर देख रहे हैं, affiliation from the Aryabhatta knowledge university है। तो ये भी अच्छा कोर्सेज है जो कि अभी नया स्टार्ट हुआ है और ये थ्री ईयर डिग्री कोर्सेज है जो कि पैरामेडिकल साइंसेज के अंतर्गत आता है। तो आप देख रहे हैं कि जो पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूशन है आपका आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है और पीएमसीएच के प्रांगण में है। और आप जानते हैं पीएमसीएच बिहार का नंबर वन हॉस्पिटल है, तो निश्चित रूप से उसके अंतर्गत अगर ये कोर्स स्टार्ट हुआ है तो ये सारे कोर्स काफ़ी अच्छे होंगे। तो इसमें भी लेकिन यही है कि ये थ्री ईयर कोर्स है, ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर कि जो B.Sc. nursing है, B.Sc. nursing जो कोर्स आपके B.C.E.C.E. में है वो तीन जगह से होता है। B.Sc. nursing एनएमसीएच पटना से, इसके बाद पावापुरी नालंदा से और जेएलएनएमसी भागलपुर से। ये जो B.Sc. nursing है इसका भी Affiliation जो होता है आपका नर्सिंग काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा होता है। तो चलिए सीधे नर्सिंग काउंसिल ऑफ इंडिया के साइट पर चलते हैं।
Indian Nursing Council के साइट को जब आप ओपन करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा, उसमें आप यहाँ पर देखेंगे ऊपर में ही एक जगह है लिस्ट ऑफ नर्सिंग इंस्टीट्यूशन। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं कई तरह का लिस्ट है, list of ANM, list of GNM। हमको मतलब है B.Sc. nursing इंस्टीट्यूशन से, जो 2021 और 22 के लिए 30 नवंबर 2021 तक का ये डाटा दिया हुआ है। तो list of BSc nursing institution पर हम लोग क्लिक करते हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ खुलेगा। अब इस पीडीएफ में हम लोग देखते हैं कि हमारा जो नर्सिंग कॉलेजेज है वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। इससे हमको पता चलेगा कि ये एफिलिएटेड है या नहीं है। ये जो पीडीएफ हमारे सामने है इसमें आप देख रहे हैं कि Indian Nursing Council का ये पीडीएफ है, जो कि आपका यहाँ पर अगर आप ध्यान से दें, list of state nursing council recognised institutions offering BSc nursing programme inspected under section 13 and 14 of INC Act for the academic year 2021-22। आप जो भी नर्सिंग कॉलेजेज में Admission लेंगे यहाँ पर इसमें लिस्टेड होगा, तो आप उसको देख करके सर्च कर सकते हैं और उसके अनुसार आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि ये नर्सिंग College जो है Indian Nursing Council के द्वारा एफिलिएटेड है नहीं है या नहीं है, और आपको उसमें Admission लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इसके अलावे जो नर्सिंग के लिए आपको उस इंस्टीट्यूट में देखना है Affiliation के अलावे कि जो इंस्टीट्यूट है B.Sc. nursing का वो किसी न किसी तरह से उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है या वहाँ का जो फैकल्टी है वो किस तरीके का है, ताकि आप वहाँ से क्या सीख सकते हैं, वहाँ का लैब कैसा है, उस वहाँ पर कितना प्रैक्टिकल कराया जाता है, ये सारी बातों को आप देख सकते हैं। वैसे एनएमसीएच पटना और जो अभी नया College खुला है पावापुरी नालंदा में है, वो भी काफ़ी अच्छा है। इसके अलावे जो जेएलएनएमसी भागलपुर में है, जवाहरलाल नेहरू मेडिकल College भागलपुर में है, ये भी काफ़ी अच्छा है। तो ये सब ऑलरेडी रिनोन्ड इंस्टीट्यूट है जो एमबीबीएस के लिए रिनोन्ड इंस्टीट्यूट है, और चूंकि जब एमबीबीएस के लिए अच्छा है, यहाँ B.Sc. nursing भी काफ़ी अच्छी पढ़ाई होती है, तो आप लोग इसमें आराम से Admission ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे हम लोग B.Sc. nursing के बाद हमारे पास है एग्रीकल्चर। आप अपने प्रोस्पेक्टस में ही आगे जब बढ़ते चलेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसके बाद जो आपका Course है वो है एग्रीकल्चर है एंड हॉर्टिकल्चर है। एग्रीकल्चर के लिए जो आपके पास में कॉलेजेज हैं वो बिहार कृषि महाविद्यालय सबौर में है जो कि भागलपुर में है, मंडन भारती कृषि महाविद्यालय सहरसा में है, बीकेएस कृषि महाविद्यालय डुमराव में है, भोला पासवान शास्त्री कृषि महाविद्यालय पूर्णिया में है और डॉक्टर कलाम कृषि महाविद्यालय अर्राबाड़ी किशनगंज में है। इसके अलावे आपका बिहार का एकमात्र उद्यान महाविद्यालय है जो कि नालंदा में है, नालंदा उद्यान महाविद्यालय नूरसराय के नाम से इसको जाना जाता है। यहाँ पर केवल उद्यान की पढ़ाई होती है।
तो आप इन सारे कॉलेजेज के बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं और इनमें देख सकते हैं कि आपको किस College में जाना चाहिए। बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर के साइट को हम लोग ओपन कर लेते हैं। जब साइट खुलेगा तो नया पेज ओपन होता है। आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारी एंट्रीज दिया हुआ है, होम है, अबाउट अस, यानी बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बारे में आप जानना चाहें तो उसको देख सकते हैं। एकेडमिक्स के बारे में है, रिसर्च है, एक्सटेंशन है, लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन और बहुत सारे आपके यहाँ एंट्रीज दिया हुआ है जिसमें जाकर के आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि जिस डिग्री प्रोग्राम के लिए आप लोग Admission लेने वाले हैं उसका Accreditation कहाँ से होगा। तो आप यहाँ पर एकेडमिक्स में आए और एकेडमिक्स में आकर के डिग्री प्रोग्राम एंड Admission पर क्लिक करेंगे। जब डिग्री प्रोग्राम एंड Admission पर आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा और आप यहाँ पर देखें कि the university take admission in under graduate degree programs in agriculture and horticulture located over at six different campuses colleges of the university. The master and PhD degree program is available in faculties of agriculture. The residential requirement is eight semester for undergraduate, four semester for masters and six semester for PhD degree program. यानी इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि अंडर ग्रेजुएट जो है चार साल का Course है, जो मास्टर्स डिग्री है वो दो साल का है और पीएचडी तीन साल का मिनिमम इसका ड्यूरेशन है। अब आप यहाँ पर देख ले जो बिहार एग्रीकल्चर यहाँ देख रहे हैं आप, बिहार एग्रीकल्चर सबौर जो भागलपुर में है, यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर की पढ़ाई होती है, एमएससी एग्रीकल्चर की पढ़ाई होती है और पीएचडी की पढ़ाई होती है। और ये आप देख ले जो इनटेक कैपेसिटी है 62 बीएससी एग्रीकल्चर के लिए है, एमएससी एग्रीकल्चर के लिए 100 है एंड पीएचडी के लिए 23 है। 100 जो एमएससी एग्रीकल्चर में देख रहे हैं आप वो ओवरऑल होता है, यानी कि हर अलग अलग डिसिप्लिन्स का जोड़ करके इसमें 100 दिया गया है। और उसी के अनुसार आप देख लेंगे कि बिहार एग्रीकल्चर College सबौर में फैकल्टी स्ट्रेंथ कितना है, टेक्निकल स्टाफ कितने हैं, सपोर्टिंग स्टाफ कितने हैं। अगला जो College है मंडन भारती एग्रीकल्चरल College अगवानपुर सहरसा में, वो भी बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की डिग्री यहाँ होती है, यहाँ भी 60 सीट है। और ये आप अलग एंट्रीज देख सकते हैं फैकल्टी स्ट्रेंथ का, टेक्निकल स्टाफ का एंड सपोर्टिंग स्टाफ का। तीसरा जो College है भोला पासवान शास्त्री एग्रीकल्चर College पूर्णिया में है ये, इसमें भी बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की पढ़ाई होती है, यहाँ भी 60 सीट है। Veer Kunwar Singh college of agriculture Dumraon जो कि बक्सर में है, यहाँ भी बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की पढ़ाई होती है और यहाँ भी 60 सीट है। फैकल्टी स्ट्रेंथ आप देख रहे हैं यहाँ पर टेक्निकल और सपोर्टिंग स्टाफ के साथ में। Nalanda college of horticulture Noorsarai Nalanda में बीएससी हॉर्टिकल्चर की पढ़ाई होती है। ये बिहार का एकमात्र हॉर्टिकल्चर College है जहां पर उद्यान से रिलेटेड पढ़ाई होता है और यहां पर 25 सीट है जो कि आप यहां पर देख रहे हैं और फैकल्टी स्ट्रेंथ आपके सामने दिया हुआ है। ये जो फैकल्टी स्ट्रेंथ आप देख रहे हैं, जो technical staff, faculty strength and supporting staff है, ये घट बढ़ सकता है, चूंकि ये अपडेट होता रहता है और अपडेट होने के अनुसार ही इसमें आपको चेंजिंग दिखाई देगा। जो छठा एग्रीकल्चर College है वो हाल ही में ओपन हुआ है, डॉक्टर कलाम एग्रीकल्चरल कॉलेजेज किशनगंज में है। ये नॉन एक्रेडिटेड है, चूंकि अभी इसको स्टार्ट हुए दो चार साल ही हुए हैं, इसलिए अभी ये नॉन एक्रेडिटेड है। और आप देख रहे हैं इंटेक कैपेसिटी से भी आप पता कर सकते हैं, चूंकि इसमें 60 इंटेक कैपेसिटी है और ये टोटल के टोटल B.C.E.C.E. के द्वारा ही अभी भरा जाता है। जब इसमें ICAR के सीट्स भी हो जाएंगे तब इसको Accreditation मिल जाएगा। तो Accreditation का बात चल रहा है और Accreditation इसको मिल ही जाएगा। इसके बाद जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो आपके B.C.E.C.E. प्रोस्पेक्टस में दिया हुआ है ये सारे यहाँ पर है और वहां से भी आप देख सकते हैं। ये नूरसराय देख रहे हैं आप, जो College ऑफ हॉर्टिकल्चर है नूरसराय नालंदा, जहाँ की 25 सीट है, इसमें बिहार स्टेट का जो है 21 सीट है और ICAR कोटा का 4 सीट है, क्योंकि ये ICAR से अप्रूव्ड एक्रीडिटेड College है। अगर आप फी स्ट्रक्चर की बात करेंगे, नालंदा उद्यान महाविद्यालय में आपको कितना फी लगता है पर सेमेस्टर, तो जो जनरल कैटेगरी के लिए जो फी है फर्स्ट सेमेस्टर में, जो यानी कि जो आपका पहला सेमेस्टर होगा उसमें दस हजार पच्चीस रुपये लगता है और उसके बाद जितने भी सेमेस्टर होंगे उसमें दो हजार नौ सौ पचहत्तर रुपये लगेगा। बीसी या ईबीसी कैटेगरी के अगर आप हैं तो आठ हजार आठ सौ पच्चीस रुपये आप फर्स्ट सेमेस्टर में लगेगा और उसके सबसिक्वेंट सेमेस्टर में एक हजार सात सौ पचहत्तर रुपये लगेंगे। और एस सी एस टी के लिए आठ हजार चार सौ पच्चीस रुपया फर्स्ट सेमेस्टर में और सबसिक्वेंट सेमेस्टर में एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपये लगेंगे। इस तरीका से आप यहाँ पर सारे इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि फी स्ट्रक्चर क्या है, एडमिशन की कैपेसिटी क्या है। अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर का कैपेसिटी देखना चाहें तो आप बीएससी एग्रीकल्चर पर क्लिक करें और बीएससी एग्रीकल्चर पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कि बिहार एग्रीकल्चर College सबौर में कितना सीट है और कितना कोटा से भरा जा रहा है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो चारों College है, Bihar agriculture college Sabour, Mandan Bharati, BKS college Dumraon and Bhola Paswan Shastri, सभी में 51 सीट बिहार कोटा से भराता है, यानी B.C.E.C.E. के द्वारा भराता है। और जो 9 सीट है प्रत्येक College में ICAR कोटा से भराता है 15% सीट। जो डॉक्टर कलाम एग्रीकल्चर College किशनगंज में है, अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें केवल बिहार का कोटा है और 60 सीट पूरे B.C.E.C.E. के द्वारा ही भरा जाता है। जब एक्रीडिटेड हो जाएगा तब इसमें ICAR का भी सीट यहाँ पर दिखाई देगा। अभी तत्काल आपको B.C.E.C.E. के द्वारा ही इसमें Admission हो रहा है। इसका भी जो फी स्ट्रक्चर है, जो आपने उद्यान महाविद्यालय या हॉर्टिकल्चर College के लिए जो फी स्ट्रक्चर देखा है, यही फी स्ट्रक्चर इसका भी है, लगभग सेम ही फी स्ट्रक्चर है एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर का। आइए बिहार एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी सबौर यानी कि बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के अंतर्गत आने वाले अलग-अलग कॉलेजों के बारे में डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। आप आवर सेंटर्स पर क्लिक करेंगे। आवर सेंटर्स पर आप यहाँ पर जाने के बाद कॉलेजेज, कृषि विज्ञान केंद्र एंड रिसर्च स्टेशन जो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर के अंतर्गत आते हैं, उन सब के बारे में आप देख सकते हैं। कॉलेजेस जो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो छः College है, Bihar agriculture college Sabour, Bhola Paswan Shastri agriculture college Purnia, Mandan Bharati agriculture college Agwanpur, Nalanda college of horticulture Noorsarai, doctor Kalam agriculture college Kishanganj and Bir Kunwar Singh college of agriculture Dumraon. ये छह College का डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा एक नया College ओपन होने जा रहा है, college of agri business management, जो कि पटना में स्टार्ट होगा, उसके बारे में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अलग अलग College के बारे में आपको जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। पहले हम बिहार एग्रीकल्चर College सबौर के बारे में जानकारी देखते हैं और इस पर क्लिक करते हैं। जो ये नया पेज ओपन होता है, ये आप देख रहे हैं, ये बिहार एग्रीकल्चर College सबौर के अंतर्गत आता है। यहीं पर बीएससी एग्रीकल्चर की भी पढ़ाई होती है। तो यहाँ पर आप इसके बारे में डिफरेंट जानकारी देख सकते हैं। गोल एंड ऑब्जेक्टिव इसका क्या है, स्टाफ क्या है, साइंटिफिक प्रोफाइल यानी कि कौन कौन से साइंटिस्ट यहाँ पर काम करते हैं, उनका क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन, सारे डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। क्लिक करने के बाद स्टाफ डायरेक्टरी आप यहाँ से देख सकते हैं, कौन कौन सा डिपार्टमेंट है इस College में उसको देख सकते हैं। College के अलग अलग एक्टिविटी, चाहे वो टीचिंग हो, रिसर्च हो, एक्सटेंशन हो, उसको आप देख सकते हैं। फैसिलिटीज क्या है, लाइब्रेरी का, एरी सेल का, प्लेसमेंट सेल का, गेम्स एंड स्पोर्ट्स का, लाइब्रेरी एंड डिबेटिंग सोसाइटी का, स्कॉलरशिप का, गेस्ट हाउस का, अदर फैसिलिटीज, हर चीज़ की आप जानकारी यहाँ देख सकते हैं। अगर आपको स्कॉलरशिप देखना हो तो यहाँ पर स्कॉलरशिप पर आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा और स्कॉलरशिप के बारे में यहाँ पर डिटेल में पढ़ सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि all the admitted students will get scholarship of rupees two thousand per month besides rupees six thousand annually as contingency per annum for purchase of books and stationery items on submission of original cash memo after successful completion of the semester. ये आप देख रहे हैं। और क्या क्राइटेरिया होना चाहिए कि स्कॉलरशिप के लिए आपको कम से कम 75% अटेंडेंस सभी सेमेस्टर में होना चाहिए। ये सारी चीज़ आप यहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं। तो चलते हैं अगले College की ओर, और जो अगला College है वो है भोला पासवान शास्त्री एग्रीकल्चरल College, जो कि पूर्णिया में है और ये भी काफ़ी अच्छा College है। चूँकि फैकल्टी एक College से दूसरे College में ट्रांसफ़र होता रहता है, तो सारे फैकल्टी लगभग एक जगह से दूसरे जगह आते जाते हैं, तो सभी फैकल्टी लगभग एक समान है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप किसी भी College में Admission ले सकते हैं। ये देखिए भोला पासवान शास्त्री एग्रीकल्चर College जो पूर्णिया का है, ये बाहर से आप इसको देख सकते हैं और फोटो में। और इसका जो गोल एंड ऑब्जेक्टिव है, स्टाफ है। अगर आप स्टाफ का डायरेक्टरी में जाना चाहें तो स्टाफ डायरेक्टरी में जाएंगे तो यहाँ पर जितने भी स्टाफ है उनका देखिए सारे का नाम दिया हुआ है, कौन कौन से डिजाइनेशन है, उनका कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, ईमेल आईडी सहित आपको इसका जानकारी मिल जाता है। ये नॉन टीचिंग स्टाफ की भी जानकारी आपको यहाँ दिया गया है। आप चाहे तो ये कॉन्टैक्ट नंबर लेकर के उनसे डायरेक्टली भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
ये अगले सेंटर की ओर हम चलते हैं। अगला सेंटर है मंडन भारती एग्रीकल्चर College अगवानपुर, यानी कि जो तीसरा College है ये अगवानपुर सहरसा में है। और ये देखिए सहरसा का ये College है, ये बाहर से आप इस तरीका का दिखाई देता है अगवानपुर का मंडन भारती एग्रीकल्चर College. और यहाँ पर आप डिटेल में इसके बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। कोई भी जानकारी आप यहाँ पर से देखना चाहे तो आप देख सकते हैं। अगले College की ओर हम लोग चलते हैं। जो अगला College है वो है Nalanda college of horticulture Noorsarai. Nalanda college of horticulture Noorsarai वास्तव में उद्यान से संबंधित बिहार का एकमात्र हॉर्टिकल्चर College है और ये बाहर से ऐसा दिखता है, आप देख सकते हैं। और भी बिल्डिंग है इसके, इसके फार्मर्स हॉस्टल्स हैं, इसके अलावा बॉयज हॉस्टल है, गर्ल्स हॉस्टल है एंड कैंपस में ही क्वार्टर्स है जो यहाँ के स्टाफ्स के लिए है एंड यहाँ के टीचिंग फैकल्टीज के लिए है। और ये देख रहे हैं आप यहाँ के प्रिंसिपल हैं doctor P K Singh, associate dean cum principal हैं और इनके बारे में आप डिटेल में देख सकते हैं, इस College के बारे में जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर जितने भी जो दिया हुआ है एंट्रीज, इस एंट्रीज पर क्लिक करके मान लीजिए आप साइंटिफिक प्रोफाइल में जाएंगे तो यहाँ में यहाँ पर कौन-कौन सा साइंटिस्ट है और क्या-क्या उनका क्वालिफिकेशन है वो सारे डिटेल में आप देख सकते हैं। यहाँ के सारे फैकल्टी के बारे में आप यहाँ से देख सकते हैं। और अगर आप किसी एक फैकल्टी के बारे में डिटेल में देखना चाहें तो यहाँ व्यू डिटेल पर क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं और कि उनका क्या योगदान है, उन्होंने क्या-क्या किया है। अगला College है doctor Kalam agriculture college Kishanganj. तीन साल ही हुआ है इसको एग्रीकल्चर यहाँ स्टार्ट हुए हुए, लेकिन College बहुत ही खूबसूरत है जो आप यहाँ से देख रहे हैं। सामने से काफ़ी बड़ा College है और ये बाहर से आप देख रहे हैं, यही है doctor Kalam agriculture college Kishanganj में। अगला सेंटर की ओर चलते हैं। अगला सेंटर है आपका Veer Kunwar Singh college of agriculture जो कि डुमराव में है, डुमराव बक्सर के पास में है। बक्सर तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये बाहर से दिखाई देता है, डुमराव एग्रीकल्चर College है ये। और इसके बारे में आप यहाँ पढ़ सकते हैं और डिटेल में जाना चाहें तो यहाँ से आप इसके बारे में देख सकते हैं, जो भी आप देखना चाहें। अगला हम College की ओर चलते हैं जो college of agri business management जो कि पटना में अभी नया स्टार्ट हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका पेज अभी देखेंगे इस तरीका से ओपन होता है। अगर आप स्टाफ पर क्लिक करेंगे, मान लीजिए साइंटिफिक प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो अभी ये पेज ओपन नहीं हो रहा है। इसका कारण ये है कि अभी ये स्टार्ट ही हुआ है College. आपको अभी जो B.C.E.C.E. के अंतर्गत है वो मेनली ये छः कॉलेजेज हैं, इन छः College में आपका Admission होना है। उसके अलावा अगर आप जानकारी के लिए चाहें कृषि विज्ञान केंद्र है, अगर कृषि विज्ञान केंद्र पर आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे कृषि विज्ञान केंद्र है जो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर के अंतर्गत आता है। ये देखिए ये सारे कृषि विज्ञान केंद्र हैं। इस तरीका से अगर आप रिसर्च स्टेशंस जो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर के अंतर्गत आता है उसके बारे में जानकारी लेना चाहें तो देख सकते हैं। एग्रो क्लाइमेटिक जोन सेकेंड के अंतर्गत इतने जो है रिसर्च स्टेशंस आते हैं। Agro climatic zone third A के अंतर्गत इतने रिसर्च स्टेशन है and agro climatic zone third B के अंतर्गत इतने रिसर्च स्टेशन आते हैं। अगर आपको एग्रो क्लाइमेटिक जोन समझ में आ रहा हो तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर एग्रो क्लाइमेटिक जोन आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। B.C.E.C.E. एंड ICAR वाले वीडियोज में आप वहां जाएंगे तो agro climatic zone of India and agro climatic zone of Bihar से वीडियो बना हुआ है, उसको आप देख ले और एग्रो क्लाइमेटिक जोन के बारे में अपनी जानकारी को बढ़ाएं। इस तरीका से आप सेंटर्स के बारे में, सारे सेंटर्स के बारे में जान सकते हैं। एग्रीकल्चर कॉलेजेज के बारे में अभी तो इतना ही, आगे डिटेल में और भी मैं नए नए वीडियो जो बनाऊंगा उसमें अलग अलग एग्रीकल्चर कॉलेज के बारे में डिटेल में चर्चा करूंगा। उद्यान महाविद्यालय नूरसराय के बारे में भी अलग अलग वीडियो बनेगा, तो आप लोग देखते रहेंगे वीडियो को और आगे बढ़ते हैं। और अभी जो दो तीन कोर्स और बचे हुए हैं उसकी भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। अगला कोर्स है dairy technology and fisheries science, ये दो अभी रह गए हैं। तो डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं Sanjay Gandhi dairy technology institute Patna में इसकी पढ़ाई होती है और जो फिशरीज का है वो किशनगंज में फिशरी कॉलेजेज है उसमें इसकी पढ़ाई होती है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले डेयरी टेक्नोलॉजी के साइट पर चलते हैं। Sanjay Gandhi institute of dairy technology, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय या बिहार एनिमल साइंसेज यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो यूनिवर्सिटी है हाल में ही इसको अलग किया गया है बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से अलग होने के बाद इसमें तीन मेन कॉलेज है, वो है Bihar veterinary college, college of fisheries and Sanjay Gandhi institute of dairy technology. तो सबसे पहले हम Sanjay Gandhi institute of dairy technology पर क्लिक करते हैं और Sanjay Gandhi institute of dairy technology के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि ये चूंकि उसी में डेयरी टेक्नोलॉजी का आपका B.C.E.C.E. के थ्रू पढ़ाई हो रहा है। तो आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ है Sanjay Gandhi institute of dairy technology Patna is an ICAR accredited institute. तो जब ICAR के द्वारा ये एक्रीडिटेड है तो काफ़ी अच्छा है, इसमें आप Admission ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे भी जो Sanjay Gandhi institute of dairy technology है बिहार का, वो काफ़ी फेमस है शुरू से ही। उसके अलावे हम फिशरीज कॉलेज की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कॉलेज ऑफ फिशरीज भी दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करें तो ये देख रहे हैं किशनगंज में फिशरीज कॉलेज खुला है, अभी नया ही कॉलेज खुला है इसमें। और ये इसका उद्घाटन चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने किया था, बिहार के हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री है उनके द्वारा हुआ था फिशरी College का किशनगंज में। और उनको इससे काफ़ी आशा है कि फिशरी के क्षेत्र में काफ़ी योगदान देगा ये College, इसी कारण से इसको यहाँ इस्टेब्लिश किया गया है। तो आप देख रहे हैं कि जो Dairy Technology है वो ICAR से एफिलिएटेड है और जो फिशरी साइंस अभी स्टार्ट हुआ है वो अभी जस्ट स्टार्टिंग फेज में है। इसको भी आगे चल करके कई जगह से Affiliation मिलेगा, ICAR से तो Affiliation मिलना ही है इसको। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं अलग अलग Course के अलग अलग Affiliation है और अलग अलग संस्थाओं के द्वारा इनको Affiliation दिया गया है। तो आप कहीं भी, चाहे गवर्नमेंट कॉलेजेस के इंस्टीट्यूट में Admission लें या किसी प्राइवेट कॉलेजेस के इंस्टीट्यूशन में लें, इन सारे इंस्टीट्यूशन को आप देख लें कि वो कहाँ से एफिलिएटेड है। अगर उनका Affiliation सही नहीं है तो आप Admission ना लें, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको बाद में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। कई बार तो आप उसके बाद एमएससी नहीं कर सकते हैं, हायर डिग्री नहीं कर सकते हैं, और अगर आपने कर भी लिया तो उसके अनुकूल आपको नौकरी नहीं मिलता है, उनके अनुकूल आप कोई जॉब नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको वहां पर डिग्री को वैलिड नहीं माना जाएगा। तो इन सब Affiliation को जरूर ध्यान में रखें और इसके साथ ही इस बात का जरूर ध्यान रखें कि वहाँ का फैकल्टी स्ट्रेंथ अच्छा होना चाहिए, उसके साथ ही आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, ताकि आपका जो खास करके जिसमें लैब वगैरह की ज़रूरत हो या जिसमें फील्ड वर्क की ज़रूरत हो, तो जो प्रैक्टिकल क्लासेज होनी चाहिए वो अच्छा होना चाहिए। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, इसलिए हम इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। मुझे उम्मीद है कि अब आप लोगों को College को सिलेक्शन करने में आसानी होगी Course के अनुसार। इस चैनल पर बीएससी एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर से संबंधित बहुत से वीडियो मिलेंगे जो आपके सिलेबस पर आधारित है, तो चैनल को विजिट करिए और प्लेलिस्ट से अपने पसंद का वीडियो देखकर अभी से पढ़ना शुरू करिए। Thank you to stay with us.